ignatia का फर्स्ट पार्ट तो आपने देखा ही होगा। अब हम शुरू करते हैं इसका सेकंड पार्ट, यानी जहाँ से हमने फर्स्ट पार्ट ख़त्म किया था, अब उसके आगे वाला पार्ट अब यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ignatia में यह बात बहुत ही बड़ा है कि जब वह जिस पर प्यार करती है वह उस आदमी उसको जब रिजेक्ट कर देता है तब उसके प्रति उसके मन में बिटरनेस आ जाता है, और इसीलिए यहाँ रूब्रिक है embittered and second hatred man off. या वो विंडिक्टिव भी हो जाती है, उसे उस समय उस आदमी के प्रति वो कुछ भी बातें करती रहती है, जैसे कि यहाँ रूब्रिक है grunting sleep during, second rubric complaining sleep during. जैसे कि वो आपको कहेगी आपको पता नहीं उसने मुझे कितना अनफेयरली ट्रीट किया है, आप समझते हैं वैसा वो आदमी नहीं है, वो बहुत ही दुष्ट आदमी है, बहुत सेल्फिश है, मेरी कोई कदर नहीं करता था, मुझे कभी भी सम्मान नहीं दिया, मुझे हमेशा नीचा दिखाया, कभी भी उसने मुझ पर सच्चा प्यार नहीं किया। छोटे से भी रिजेक्शन से बहुत ही सेंसिटिव होने वाली यह रेमेडी है। इसमें खास बात यह है कि अगर कोई उससे रिजेक्ट करता है तो उतना ही वो उससे नाराज़ हो जाती है। दूसरे के सामने वो अपनी जो नाराज़गी है एक्सप्रेस करती है, इसलिए छोटी-छोटी बात को लेकर वो बहुत ही सेंसिटिव होती है। उदाहरण के तौर पर अगर किसी फंक्शन में उसे जाना है और बहुत ही कम समय में उसको बताया गया कि उस फंक्शन में आप नहीं जा सकती, तो वह डीपली हार्ट हो जाती है और अपनी नाराज़गी, अपना गुस्सा, अपनी कड़वाहट बहुत भद्दे तरीके से एक्सप्रेस करती है। अगर उसकी नाराज़गी आपको वहाँ दूर करनी है तो पहले सामने वाले व्यक्ति को उनसे क्षमा मांगनी चाहिए। दूसरा, ignatia के प्रति बहुत ही प्यार और रिस्पेक्ट शो करना चाहिए, जिसकी उसे बहुत ज़रूरत होती है। जब यह पूरी हो जाती है तब ignatia कहाँ तो मान जाती है। जो ignatia बहुत ही हार्ड लाइफ जी रही है वो ignatia आपको बहुत ही टफ और उतनी कड़वाहट नजर आएगी। जितनी ही लाइफ टफ रहेगी उतनी वो ज़्यादा मैस्कुलिन होते चली जाएगी। लेकिन अब भी उसको अप्रूवल की क्रेविंग होती है, लेकिन वह मैस्कुलिन ignatia इतनी इमोशनली वल्नरेबल नहीं होती है। ऐसे दिखाती नहीं है कि मैं उतनी वल्नरेबल हूँ, उल्टा दिखाती है मैं कितनी टफ हूँ, और दूसरों के आगे वो डोमिनेशन दिखाकर वो खुद को इम्प्रेस करना चाहती है।
जितनी वो बॉसी होती है उतनी ज़्यादा वो टची भी होती है। इसका एक ही उद्देश्य होता है कि जो मर्द है उनको मेरी पर्सनालिटी से डर लगे। इसका एक ही उद्देश्य होता है और वह सोशल अप्रूवल। फिर उसके लिए वो डिटरमाइंड करियर वुमन बनेगी। पुरुषों को उनके ही क्षेत्र में कंपटीशन से हराएगी, अपने बुद्धि से उनके ऊपर राज करेगी। हमें ऐसे बहुत सारे महिला देखते हैं कि जो बहुत टफ दिखती है, उनमें हमें ईगो नज़र आता है, वो बहुत ही बिटर नज़र आती है, मर्द भी उनसे डरने लगते हैं। बहुत बार तो यह लगता है कि यह प्लैटिना रेमेडी हो सकती है, लेकिन असल में वो ignatia रेमेडी होती है। ignatia जितनी ही मैस्कुलिन बनती जाती है उतनी ही वह इंटेलेक्ट पीछे पीछे चली जाती है और इधर वह दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए हाईली इंटेलेक्चुअल बनना चाहती है। जिसके पास पहले से स्ट्रेंथ कम हो उसे स्ट्रेंथ दिखाने की आवश्यकता ही क्यों पड़ती है, लेकिन जिसके पास नहीं है उसको दिखाने की आवश्यकता होती है। और ऐसी कुछ बात ignatia के बारे में ही होती है। एकेडमिकली वो उतनी ही आगे बढ़ना चाहती है और जितनी भी आवश्यक डिग्री है वो लेने की पूरी कोशिश करती है और अपने नाम के बाद ये सब डिग्री लगे इसको वो बहुत प्राउड फील करती है। इससे वो दुनिया को बता सकती है कि मैं कितनी सामर्थ्यशाली हूँ। यह दिखाने के पीछे उसका एक ही मकसद है, वो है फियर इनवैलिडिटी और मेरा समाज में सम्मान होना चाहिए। ये दो चीज़ें ignatia के लिए बहुत आवश्यक होती है। हमारे मेल डोमिनेंट समाज में आर्ट और प्रैक्टिकल ऑक्यूपेशन से इंटेलेक्ट को ज़्यादा महत्व प्राप्त होता है और वह इजीली भी। जब ignatia इंटेलेक्ट में खुद को समर्पित करती है तो वह जो दुख भरी दुनिया है उसके इमोशन को अवॉइड करती है, क्योंकि ignatia बहुत ही डिस्क्रिमिनेशन और फाइन माइंड वाली होती है। ignatia भले ही खुद को कितनी भी मैस्कुलाइन दिखाने की कोशिश करे, लेकिन स्ट्रेंथ में वो उतनी ही नाजुक होती है और इसीलिए जब कोई जरा सा भी इसको विरोध करे या डिसअप्रूवल करे, भड़क उठ जाती है। टफ ignatia भले ही हमें बाहर से कितनी टफ दिखे, लेकिन अभी भी उसका दिल प्यार के लिए उतना ही ओपन होता है और जब इसको रिजेक्शन मिलता है तो वही दिल ब्रेक डाउन भी हो जाता है। ignatia और नेट्रम यह दोनों में की साइकोलॉजी बहुत ही सिमिलर होती है, लेकिन यह दोनों में भी यह फ़र्क है कि ignatia बहुत वोलेटाइल होती है, जल्दी से गुस्सा कर देती है या किसी को टोक देती है, लेकिन नेट्रम अपने फीलिंग छुपाती है, कंट्रोल करती है।
ignatia को जब तक उसे अपने फ्रेंड से कौतुक मिल रहा है और इस अनसिक्योर भविष्य को एक सुरक्षित सपोर्ट मिल रहा है, तब तक ignatia उस फ्रेंड के प्रति बहुत ही त्याग की भूमिका में रहेगी। ignatia को इमोशनली एब्यूज किया गया होता है और यह पास की बातें उसके ध्यान में बराबर रहती है और इसीलिए उसका कोई भी आप डिसएडवांटेज ना ले, इसके लिए वो बहुत ही चौकन्नी रहती है। वैसा देखा जाए तो ignatia बहुत ही नेचुरली चार्मिंग होती है और पॉजिटिवली ग्लैमरस दिखती है। उसका अच्छा दिखना, उसकी पवित्रता और खुद को सेल्फ प्रमोट करना, यह सब बातें उसको फेमस होने में मदद करती है। अगर वह सम्मान या कौतुक उसे जब समाज से मिलते नहीं है, तब उसका प्रयास होता है कि समाज में जितने भी एलिट मेंबर है उनसे अपना कांटेक्ट बना के रखे, जिससे उनको भी समाज में पहचाना जाए कि इसका रिश्ता इस बड़े आदमी के साथ है। इसीलिए बहुत सारे ignatia किसी भी सेलिब्रिटी के साथ, एलिट मेंबर के साथ फोटो खींचते हुए नजर आएगी और वह फोटो सोशल मीडिया पे पब्लिश करेगी या अपने घर में वह फ्रेम करके लगाएगी, क्योंकि आने जाने वाले देखे और कहेंगे यार इसके तो कॉन्टैक्ट बहुत बड़े हैं, और इसके वजह से उसको भी समाज में सम्मान मिलना चालू हो जाएगा या जो सम्मान है वो वैसे ही बरकरार रह जाएगा। क्योंकि इसके पीछे का उसका डर क्या है? Fear invalidity of, fear of money losing. वैसे देखा जाए तो ignatia एक सोशिएबल पर्सन भी होती है। अपना उत्साह दूसरों के साथ बांटने में इसे पूरा आनंद आता है और उतनी ही स्वभाव की वो प्यारी भी होती है। ignatia जितनी भी वल्नरेबल होगी उतनी लोगों का अप्रूवल और सपोर्ट पाने के लिए उतना ही ज़्यादा सोशल रहेगी। ऐसे सोशल गैदरिंग में वह कुछ ज़्यादा ही पॉजिटिवली चार्मिंग दिखेगी, स्पेशली अपोजिट सेक्स के सामने। ignatia हमेशा कौतुक के ऊपर डिपेंड रहती है, लेकिन यह उसे जब मिलता नहीं है तब जिससे भी कौतुक मिलता है उसके जाल में यह फंस जाती है। इसलिए यहाँ रूब्रिक है डेल्यूजन ही इज ट्रैप. वैसे देखा जाए तो ignatia थोड़ी ड्रामेटिक भी होती है, एक्टिंग में माहिर होती है और जब ड्रामा पेश करना है तो ऑडियंस की ज़रूरत है। ignatia यह बचपन से सीखती है कि अपने ऑडियंस का दिल कैसा जीता जाए और उनसे कैसे अप्रूवल मिले, वो भी कैसे, अपने एक्टिंग के द्वारा। फिर वह एक्टिंग प्यार की हो या गुस्से की।
उसका मेन उद्देश्य होता है कि लोगों का ध्यान अपनी तरफ करना, जिससे उनके मन में जो डर है, फियर इनवैलिडिटी ऑफ, उसके ऊपर ये विजय पा सके। अगर ignatia बहुत ही आनंदी भी हो तब भी उस समय उसके मन में जो इनसिक्योरिटी है उसकी वजह से वो अपने फीलिंग को ऐसे ड्रामा तरीके से पेश करेगी जिससे सामने वाले का रिस्पॉन्स आएगा कि यस, तो बहुत वंडरफुल है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये जो प्यार है, ये जो रोमांटिक चीज़ है, वही उसकी ज़रूरत है। हम बहुत बार अपने रियल लाइफ में भी या सिनेमा भी ऐसे कुछ लड़कियाँ देखते हैं कि किसी लड़के के साथ वो प्यार करती है, लेकिन वह लड़का जब दूसरे लड़की की तरफ देखता है, उसका जब ध्यान देता है, तब यह जो गर्लफ्रेंड होती है उसे गुस्सा आ जाता है। उसके मन में उस लड़की के प्रति बहुत जेलसी निर्माण होती है और फिर वह कुछ ज़्यादा ही तरीके से, ड्रामेटिक तरीके से पेश आने लगती है। जो कुछ तुम्हें ध्यान देना है वो सिर्फ मेरी तरफ ही ध्यान रहना चाहिए। अगर मेरे पर से ध्यान हट गया तो उसके मन से इनसिक्योरिटी पैदा हो जाती है और वह होती है फियर इनवैलिडिटी ऑफ। वैसे यह चीज़ हम अपने परिवार में भी देख सकते हैं। जो परिवार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण लेडी होती है उसे ऐसा ही लगता है कि सब लोग मेरी हाँ में हाँ करे, अगर उसका कोई विरोध करे तो उससे अच्छा नहीं लगता। उसके मन में तुरंत एक इनसिक्योरिटी पैदा हो जाती है। उसे ऐसे लगता है बस अब इन लोगों के सामने मेरी कुछ भी वैल्यू नहीं रही। और यह फर्क ज़्यादा कब दिखता है? जब कोई दूसरी महिला इस परिवार में शामिल हो जाती है। उदाहरण के तौर पर न्यू देवरानी जब घर में आ जाती है, यानी नई देवरानी, नई बहुरानी घर में आ जाती है, तो लोग उसकी तरफ ध्यान देने लगते हैं। तब इसके मन में एक इनसिक्योरिटी पैदा हो जाती है। उसे ऐसे लगता है बस अब सब कुछ मेरा ख़त्म हो गया। रूब्रिक है delusion lost, she is second, jealousy new born gets the all attention. Ignatia इतनी ड्रामेटिक होती है, जब वो खुशी में रहती है तो एग्जैगरेट मैनर से लोगों को दर्शाती है कि लोगों को ऐसे लगे कि यह प्यार करने के लायक है। इसका एक ही उद्देश्य होता है, बस लोग मुझे प्यार करें, मुझे कोई निग्लेक्ट ना करे। और जब निग्लेक्ट करते हैं तो एलिमेंट्स फ्रॉम निग्लेक्टेड बीइंग। हमने हमारे समाज में ऐसे कई लेडीज देखी होगी जब कोई उनकी तरफ कोई ध्यान देता है, उनकी तारीफ करता है या उनका कौतुक करता है या उनकी बात को पॉजिटिवली ले लेता है, तब वो बहुत प्रसन्न हो जाती है और हंसने लगती है, जिसे अंग्रेजी में गिगलिंग कहते हैं। और यह गिगलिंग ignatia का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। और उसके उल्टा जब कोई थोड़ा सा भी निगेटिव रिस्पॉन्स दे तो वो कंप्लीटली डर जाती है। उसे ऐसे लगता है अब क्या होगा, वो कंप्लीट डिप्रेस हो जाएगी, गुस्सा हो जाएगी।
ignatia की बस एक ही चाह होती है और वह चाह होती है कि मैं किसकी तो स्पेशल रहूँ, और उसका बहुत सा टाइम इसमें ही चला जाता है कि लोग मेरा कौतुक करें या जो मुझे चाह रहे हैं वो मेरी हमेशा तारीफ़ करे। इसलिए बहुत सारे घर में हम देखते हैं कि वहाँ की जो महिलाएं होती है वो घर का काम बहुत अच्छी तरीके से करती है, सोशली भी अच्छी तरह बिहेव करती है। लेकिन इसके पीछे की ignatia की वजह यही होती है कि यह कभी भी मेरा सम्मान करनी चाहिए, मेरा नाम कभी भी खराब नहीं होना चाहिए, सबके मुंह में बस मेरे बारे में अच्छा अच्छा मेरा नाम हो, मेरी लोग तारीफ़ करें, और इसीलिए जो कुछ मुझे करना चाहिए वो सब ignatia करती है। इसीलिए ignatia आइडियल वुमन भी होती है, क्योंकि लोग अपने घर के महिलाओं को इस ignatia का एग्जाम्पल देते हैं कि देखो वो कितने अच्छे ढंग से अपने घर को संभालती है, कितना ख्याल रखती है। लेकिन उन्हें क्या पता कि यह कितनी ड्रामेटिक है और उसके पीछे इसका मूल कारण क्या है वो तो आपको पता है। ignatia आप देखेंगे तो जब दूसरों के सामने पेश आती है तो बहुत ही रिफाइंड तरीके से, पोलाइटली, जिसमें वल्गैरिटी बिल्कुल नहीं होती, ऐसे पेश आती है। यानी कपड़े भी डालेगी जिसमें बिल्कुल वल्गैरिटी नहीं होगी, बात भी करेगी उसमें वल्गैरिटी नहीं रहेगी। उसकी जो वैल्यू सिस्टम होती है, यानी उसके जो तत्व होते हैं वो बहुत ही क्लियर होते हैं। ignatia जितनी सेंसिटिव होती है उतने ही उसमें स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ आइडेंटिटी होती है, यानी उसमें सेल्फ रिस्पेक्ट और स्वाभिमान होता है। वो हमेशा अपने पर्सनल एथिक्स को चिपक के रहती है, वहाँ कौन सा भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती। अगर अपने तत्वों को उसने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया फिर वो उतनी ही कंफ्यूज और गुस्से वाली हो जाती है। जैसे हमने पहले देखा कि वो कितनी टफ हो जाती है, वो उतनी ही अपॉर्चुनिटिक्स हो जाती है और तब लोअर एथिकल स्टैंडर्ड्स अडॉप्ट करती है, लेकिन तब भी वो अपने शब्दों पर खड़े रहती है और उसे तब ऐसे लगता है कि दूसरे भी उतने ही सच्चाई से उसके साथ रहे, क्योंकि छल कपट फंसाना या उसका गलत एडवांटेज लेना ये ignatia को कभी भी सहन नहीं होता। इसीलिए ignatia sensitive to moral impression में स्ट्रांग लेडी है। उसने उसके स्टैंडर्ड अगर फॉलो नहीं किया तभी ignatia बीमार हो जाती है। यही ignatia की शॉर्ट डिस्कशन है। ये वीडियो आपको कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much. Keep learning.